नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है Apka Dost चैनल पर। हर कदम आपके साथ एक नई सोच के साथ। दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, लोकसभा चुनाव पुरानी पेंशन फैसला करेगी, EMPLOYEESE का रुख क्या होगा, आप इस वीडियो के अंत तक जान सकते हैं। तो चलिए पूरी खबर को विस्तार से देखते हैं क्या है। Let's go.
Apka Dost चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें चैनल को और पास में आएगा बेल का आइकन, उस पर आप क्लिक कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए।
सत्ता में बने रहने के लिए राजनीतिक दल छोटे कर्मचारियों से खूब लंबे चौड़े वादे करते हैं, लेकिन जब सत्ता में आते हैं तो वादे विस्मृत होकर देते हैं। साथ ही सत्ता के मद में चूर होकर शोषण की ओर कदम भी बढ़ा देते हैं। शोषण की परंपरा बना ली जाए तो आक्रोशित कर्मचारी अपनी मर्यादा में रहते हुए भी सत्ता परिवर्तन के संकेत देने लगता है। छोटे कर्मचारियों की नाराजगी अक्सर सत्ता परिवर्तन ला देती है। हाल फिलहाल मध्य प्रदेश में ऐसा 2003 और 2018 के चुनाव का विश्लेषण करने पर समझा जाता सकता है। राजनीतिक दल कर्मचारियों की समस्याओं को लंबे समय तक राजनीतिक दोहन की मंशा से बनाए रखती है, यह भूलते हुए कि छोटे कर्मचारियों की पहुंच सीधे जनता तक होती है। वह सत्ता की अच्छी बुरी छवि अपनी सोच के अनुसार अपने सीधे संपर्क से जनता के बीच बना देता है। उदाहरण के लिए अध्यापकों की समस्या को ही लिया जा सकता है। बड़बोले नेताओं ने कभी इनकी समस्याओं को ईमानदारी से हल करने का प्रयास ही नहीं किया। दुर्भाग्य से सत्ता को अति महत्वाकांक्षी अध्यापक संघों के कुख्यात नेतृत्व का भी साथ मिलता चला गया। इन कुख्यात अध्यापक नेताओं के चेहरों की लाली को देखकर भ्रमित सत्ता भले ही खुश होते रही, लेकिन उन्हें अध्यापकों में सुलग रही आग की तपिश महसूस नहीं हुई। परिणाम सबके सामने है, दंग का फुग्गा पिचक गया। छोटे कर्मचारियों की समस्याएं बहुत बड़ी नहीं होती हैं, वे तो केवल अपना न्यूनतम अधिकार मांगते हैं जो कि उनके सम्मानपूर्वक जीवन यापन के लिए ज़रूरी होते हैं। ये अधिकार उन्हें मिल जाए तो आंदोलन हड़ताल के दृश्यों का कोई सवाल ही नहीं उठता, बल्कि खुश कर्मचारी सत्ता की नीतियों का बेहतर ढंग से क्रियान्वयन करने के लिए प्रेरित होता है और अंततः सत्ता को ही लाभ होता है। इतनी सी बात पर पता नहीं क्यों कि सत्ताधारी समझ नहीं पाते और सत्ता संभालते ही न जाने कहाँ से अपराजित होने का रावणी दंभ उसमें आ जाता है। सत्ता के दंभ को मतदाता ठंडा करना जानती है, ये पब्लिक है, सब जानती है।
भारत में एक राजनीतिक दल की छवि कर्मचारियों के अधिकारियों पर कुठारघात की बन चुकी है। जिस प्रकार रोटी, कपड़ा और मकान प्रत्येक व्यक्ति की मूलभूत आवश्यकता होती है, उसी प्रकार कर्मचारियों की आधारभूत आवश्यकता नियमित पेंशन, बीमा, जीपीएफ और ग्रेच्युटी होती है। इस राजनीतिक दल ने कर्मचारियों की पुरानी पेंशन छीन ली, जीपीएफ, बीमा, ग्रेच्युटी भी बंद कर दी। कर्मचारियों के भविष्य और बुढ़ापे को अनिश्चितता की आग में अपने चहेतों को लाभ पहुँचाने के लिए झोंक दिया। इसी राजनीतिक दल ने नियमित कर्मचारियों की जगह कम वेतन पर कॉन्ट्रैक्ट बेस पर कर्मचारियों को रखने की नीति का भी शुभारंभ किया, जो हर प्रदेश में अब कर्मचारियों के लिए नासुर बन गई है। वैसे तो देश में लगभग 60 लाख पेंशन विहीन कर्मचारी हैं और उनका परिवार मिलकर लगभग तीन करोड़ वोट बैंक का निर्माण करते हैं, लेकिन वे भी आज भी उसी राजनीतिक दल की नीति के अभिशाप को झेलकर पुरानी पेंशन, जीपीएफ, बीमा, ग्रेच्युटी से वंचित हो अंधकारमय भविष्य को अपनी आँखों से देख रहे हैं। उस दल के दिवंगत महान नेता के लिए आज भी कम से कम कर्मचारियों के मन में अच्छे भाव नहीं है, क्योंकि महान व्यक्तित्व के कर्मचारियों के भविष्य को नारकीय जीवन की ओर धकेल दिया है। अब वर्तमान नेता देखते हैं कि उस अक्षम्य गलती को सुधारते हैं कि नहीं। यह ध्यान दिलाना आवश्यक होगा कि अब जो दल दल पुरानी पेंशन बहाली करेगा और कर्मचारियों को अधिकार संपन्न करेगा, वह उतना ही सत्ता के करीब होगा। तो साथियों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सभी कर्मचारी साथियों को ये महत्वपूर्ण जानकारी मिल सके। इसी प्रकार की खबर पाने के लिए Apka Dost चैनल से जुड़े, सब्सक्राइब और बेल के आइकन पर क्लिक करके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।